प्रगती मैदान में बायोटेक स्टार्ट अप एक्सपो शुरू हो चुका है प्यम मोधी ने स्टार्ट अप एक्सपो का उधगाटन किया बायोटेक स्टार्ट अप एक्सपो 2022 में खरीब इसमें 300 स्टॉल होंगे आठ साल में बायो एकॉनमी कई गुना बड़ी है प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने आज दिल्ली के प्रगती मैदान में बायोटेक स्टार्टप एक्सपो 2022 का उधगाटन किया इस एक्सपो में करीब 300 स्टॉल लगाए गए हैं 2022 एक्सपो की थीम बायोटेक स्टार्टप इनोवेशन आतनर्भर भारत की ओर रखी गई है जिसमें प्ये मोदी ने कहा कि इस एक्सपो क जरियत दुनिया को भारत की ताकत का पता चलेगा पीम ने कहा कि पिछले आठ साल में बायोएकनॉमी में कई गुना की बढ़ोत्री हुई है इस मौगे पर पीम ने हर सेक्टर का साथ हर सेक्टर का व्यकास का नारा दिया भारत के बायोटेक सेक्टर की एक्सपोंसिर्स जो ग्रोव का प्रतिवीम है बीते आट साल में भारती बायो एकोनोमी आट गुना बढ़ गई है दस अरब डॉलर से असी अरब डॉलर तक हम पहुँच चुके हैं भारत बायो टेक के ग्लोबल एको सिस्टिम में टॉप टैन देशों की लीग में पहुँचने से ज़्यादा दूर नहीं है अरी सुमबार से शुक्रवाद शाम छे बजे सिर्फ टीवी नाइन भारत वर्च पार